हे ऑल अस्सलाम वालेकुम welcome back to Mehreen's kitchen. क्या हाल है आप सबका? I hope सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है आप लोग के दुआ से। मैं अब ठीक हूँ। मैं पहले ठीक नहीं थी क्योंकि ईद के दिन से ही मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। इसीलिए मैं ये रेसिपी आप लोग के साथ शेयर नहीं कर पाई। मेरी विश थी ये रेसिपी आप लोग के साथ ईद के दिन ही शेयर करूँ और ईद का मुबारकबाद भी आप लोगों को मैं दे नहीं पाई। तो सॉरी अपना समझ के प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। और आज मैं आप लोगों को मटन लाजवाब बना के दिखाऊँगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं रिफ़ाइन ऑयल डाली हूँ और डाल रही हूँ कटी हुई प्याज। तो प्याज को मैं हल्की सी ब्राउन कर लूँगी। ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर मैं एक तेज़पत्ता तोड़ के डाली हूँ। तो प्याज हमारा हल्की सी ब्राउन हो गया है तो मटन डाल दी। तो इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। और ये डिश ना थोड़ी सी स्पाइसी होते हैं, बट खाने में सच में लाजवाब होते हैं, इसीलिए इसका नाम मटन लाजवाब है। तो सॉल्ट डाल दी और डाल रही हूँ ginger garlic and green chilli की पेस्ट और एक पिंच के करीब टर्मरिक पाउडर। तो इसे मिक्स कर लेते हैं और अच्छी तरह से भून लेते हैं। और दूसरी तरफ़ मैं आलमंड, कैसूज, खसखस एंड सूखी मिर्च को भिगो के रखी थी थर्टी मिनट्स के लिए और आलमंड का मैं जो स्किन है वो निकल दी। आलमंड जब आप लोग भिगो के रखोगे ना तो उसका स्किन बहुत इजीली रिमूव हो जाएगा। तो इसका एक सॉफ्ट सा पेस्ट बना लेते हैं और मटन हमारा भून चुके हैं तो पानी ऐड कर देते हैं। पानी मैं अपने हिसाब से ऐड कर रही हूँ, आप लोग अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग भी जानते हो मीट से पानी निकलते हैं तो उस हिसाब से पानी ऐड कीजिएगा। तो मटन हमारा बॉयल हो चुका है नाइन्टी परसेंट और टेन परसेंट बाद में बॉयल होगा। तो यहाँ पे मैं चार टमाटर की प्यूरी डाली हूँ और आप लोग देख सकते हो बहुत पानी मटन से निकल गया है और टमाटर का भी जो कच्चापन है वो भी रिमूव करनी है तो बीच बीच में चलाते हुए इसका सब पानी मैं ड्राई कर लूँगी। और टमाटर भी खट्टा होते हैं तो इसीलिए मैं दही दही का क्वांटिटी थोड़ा कम की हूँ और टमाटर का क्वांटिटी ज़्यादा ही लगते हैं। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच बटर डाली हूँ, इसे मेल्ट कर लेते हैं।
और मेरी दूसरी चैनल ओपन होने वाली है तो उस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जो पेस्ट मैं बना के रखी थी वो डाल दी, इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। तो यहाँ पे मैं गरम मसाला डाली हूँ और ये होममेड गरम मसाला है, आप लोग चाहो तो बाज़ार का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और रेड मिर्च, कश्मीरी रेड मिर्च पाउडर डाली हूँ। तो मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। अभी भी मेरी गले में थोड़ा प्रॉब्लम है बात करते हुए, बट घर बैठे बैठे बोर हो रही थी तो मैंने सोचा चलो आज ये रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर ही देती हूँ। तो मसाला हमारा भून चुके हैं, मैं कसूरी मेथी को हाथों से मसल के डाल दी और बहुत अच्छा खुशबू निकल रहा है। तो डाल देते हैं धनिया पाउडर एंड ज़ीरा पाउडर, इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो मटन को मसाले के अंदर डाल देते हैं और मिक्स कर लेते हैं। इसे ढक के पकाएंगे फाइव मिनट्स के लिए। आप लोगों को थोड़ा ग्रेवी चाहिए तो पानी थोड़ा सा ऐड कर सकते हो, बट मैं नहीं करूँगी। यहाँ पर मैं चीनी ऐड की हूँ थोड़ी सी, आप लोग चाहो तो चीनी स्किप भी कर सकते हो। तो फाइव मिनट्स बाद आप लोग देख सकते हो माशाल्लाह कितना अच्छा कलर आया है मटन का, और मटन लाजवाब हमारा बन के तैयार हो गया है। तो इसे सर्व कर देते हैं और आप लोग भी बनाओ घर में और सबको खिलाओ, आप लोग भी खाओ। रोटी पराठे या फिर राइस के साथ भी खा सकते हो ऐसी डिश। आज का रेसिपी आप लोगों को ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मेरे चैनल को कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट कोई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अच्छे रहना, खुश रहना, तंदुरुस्त रहना। Love you guys, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।